जय श्री कृष्णा सभी साथियों को। दोस्तों, आजकल सोशल मीडिया पर कुछ मुगल पुत्र आ गए हैं जो रोज रोज मुझे गालियां दे रहे हैं, हमारे पूरे यादव समाज को गालियां दे रहे हैं। मुझे गालियां दें, मुझे धमकी दें, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दिक्कत तब होती है जब ये लोग भगवान कृष्ण को गालियां देते हैं, जब ये लोग राधा जी को गालियां देते हैं, जब ये लोग यशोदा माता को गालियां देते हैं। सिंगर पिंगर नाम का कोई बंदा है जो रोज लाइव वीडियो के माध्यम से हमारे भगवान श्री कृष्ण को, यशोदा माता को और राधा जी को गालियां दे रहा है। हद तो तब हो गई जब इन लोगों ने मुझसे लड़ने के लिए, पूरे यादव समाज से लड़ने के लिए पाकिस्तान वालों की मदद ले दी। राजपुताना रिएक्शन या राजपुताना प्रोडक्शन नाम के यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो अपलोड की गई है जिसमें बताया गया है कि ये शख्स पाकिस्तान का है और वो शख्स वीडियो बना के मुझे गालियां दे रहा है, पूरे यादव समाज को गालियां दे रहा है, यादव समाज को नीचा साबित करने की कोशिश कर रहा है। और इन लोगों ने पाकिस्तानियों की मदद ली है। इससे यह साफ जाहिर होता है कि ये लोग गद्दार हैं, देशद्रोही हैं। चलिए छोड़िए इन सारी बातों को, क्योंकि आज का हमारा जो विषय है वो कुछ और है। मैं सिर्फ इन लोगों की बात आपको बताना चाहता था ताकि आप लोग इनको जवाब दें। आज जिस टॉपिक पर मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सवाल ये है कि आखिर real kshtriya कौन है? क्या Yadav real kshtriya हैं या क्या Rajput real kshtriya हैं? Rajput हमेशा से ही अपने आप को बहुत बड़ा क्षत्रिय मानते हैं, अपने आप को सबसे बड़ा क्षत्रिय मानते हैं और यादवों को तो ये लोग क्षत्रिय मानते तक नहीं हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं इन दोनों कम्युनिटी, Yadav और Rajput, इन दोनों का एक कंपैरेटिव एनालिसिस करने वाला हूं, जिससे आपको मालूम चलेगा कि असली क्षत्रिय कौन है या असली क्षत्रियों वाला काम किसने कब किया है। इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें शुरुआत करनी होगी इनके नामों के अर्थ जानने से। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि Yadav शब्द का अर्थ क्या होता है। Yadav अर्थ महाराज यदु के वंशज, प्राचीन भारत के वह लोग जो पौराणिक नरेश यदु के वंशज हैं। इसके नीचे मैंने आपको अहिर के बारे में भी लिखा है। अहिर महाराज यदु के वंशज जो ऐतिहासिक चंद्रवंशी क्षत्रिय थे। मैंने अहिर का जिक्र इसलिए कर दिया क्योंकि फिर इनमें से कोई मुगल पुत्र उठ के आएगा और कहेगा कि अहिर अलग होते हैं, Yadav अलग होते हैं। तो इन दोनों शब्दों के अर्थ से साफ जाहिर होता है कि Yadav भी चंद्रवंशी क्षत्रिय थे, महाराज यदु के वंशज, और अहिर भी महाराज यदु के वंशज थे, वो भी चंद्रवंशी क्षत्रिय थे। इनके वर्ण के बारे में भी कहा गया है कि ये लोग चंद्रवंशी क्षत्रिय थे। चलिए अब जानते हैं कि राजपूत शब्द का मतलब क्या होता है। राजपूत संस्कृत के राजपुत्र शब्द से निकला है, जिसका अर्थ होता है राजा का पुत्र। इसका कोई वर्ण नहीं है, इसके वर्ण के बारे में आपको कहीं भी जिक्र तक नहीं मिलेगा, क्योंकि वर्ण व्यवस्था बहुत पहले हुआ करती थी, महाभारत युग में कह सकते हैं हजारों साल पहले हुआ करती थी, और उस समय राजपूत शब्द आया ही नहीं था। 16वीं शताब्दी में राजपूत शब्द की उत्पत्ति होती है, तो इसीलिए इसके वर्ण के बारे में कहीं भी जिक्र नहीं है। तो अभी तक तो हमने जाना कि इन दोनों शब्दों का अर्थ क्या होता है। अब हमें जानना होगा कि इन दोनों की उत्पत्ति कैसे हुई है, यादवों की उत्पत्ति कैसे हुई है और राजपूतों की उत्पत्ति कैसे हुई है। ये बात मैं आपको नहीं बताऊंगा, ये बात आपको बताएंगे कुछ इतिहासकार। इनमें कुछ देसी इतिहासकार हैं, कुछ विदेशी इतिहासकार हैं। तो देखते हैं कि यादवों के बारे में इन्होंने क्या बातें कही हैं।
ऐसे ही एक इतिहासकार हैं जयंत गडकरी जी। देखिए जयंत गडकरी क्या कहते हैं। जयंत गडकरी के अनुसार पुराणों के विश्लेषण से ये निश्चित रूप से मान्य है कि अंधक, वृष्णि, सात्वत तथा अहिर जातियों को संयुक्त रूप से Yadav कहा जाता था, जो कि श्री कृष्ण के उपासक थे।
अब हम देखते हैं पुराणों में यादवों के बारे में क्या कहा गया है। भागवत पुराण अध्याय 11 श्लोक 41-42 के अनुसार अर्जुन कृष्ण से कहते हैं, आपको अपना मित्र मानते हुए मैंने हठपूर्वक आपको हे कृष्ण, हे Yadav, हे सखा जैसे संबोधनों से पुकारा है, क्योंकि मैं आपकी महिमा को नहीं जानता था। मैंने मूर्खतावश या प्रेमवश जो कुछ भी किया है, कृपया उसके लिए मुझे क्षमा कर दें। यही नहीं, मैंने कई बार आराम करते समय, एक साथ लेटे हुए या साथ साथ खाते हुए या बैठे हुए, कभी अकेले तो कभी अनेक मित्रों के समक्ष आपका अनादर किया है। हे अच्युता, मेरे इन समस्त अपराधों को क्षमा करें। चलिए, इतिहासकारों की बातों से ये तो सिद्ध हो गया कि Yadav एक वैदिक क्षत्रिय हैं, जिनका जिक्र महाभारत में है, वैदिक काल में है, वेद पुराणों में है। लेकिन अब हम जानते हैं कि राजपूतों के बारे में इतिहासकारों का क्या कहना है। ऐसे ही एक इतिहासकार है जिनका नाम जेम्स टॉड है। आइए देखते हैं वो क्या कहते हैं।
जेम्स टॉड के अनुसार Rajput वह विदेशी जाति है जिन्होंने भारत पर आक्रमण किया था। वे राजपूतों को विदेशी सीथियन जाति की संतानें मानते हैं। तो भैया ये इतिहासकार तो राजपूतों को विदेशी मानते हैं, सीथियन जाति की संतानें मानते हैं। चलिए कोई बात नहीं, एक और इतिहासकार हैं, देखते हैं वो क्या बोलते हैं। दूसरे इतिहासकार हैं VS Smith. इनके अनुसार शक तथा कुषाण जैसी विदेशी जातियां भारत आकर यहाँ के समाज में पूर्णतः घुल मिल गई। इन्हीं देसी एवं विदेशी जातियों के मिश्रण से ही राजपूतों की उत्पत्ति हुई है। तो भैया ये भी राजपूतों को कमोवेश विदेशी ही मानते हैं, लेकिन इनका सिर्फ ये कहना है कि ये एक मिक्स ब्रीड है। शक और कुषाण जातियां होती हैं, उनके मिक्सचर से बनी है, लेकिन इनका भी साफ कहना है कि ये एक विदेशी जाति है। तो अभी तक दो इतिहासकारों के मुताबिक Rajput एक विदेशी जाति है। एक तीसरे इतिहासकार हैं, उन्होंने क्या कहा है चलिए वो भी हम लोग देख लेते हैं, जिनका नाम है मोहम्मद कासिम। मोहम्मद कासिम ने राजपूतों की उत्पत्ति के बारे में कहा है कि जब राजा अपनी रानियों से संतुष्ट नहीं होते थे तब वो अपनी दासी स्त्रियों के साथ शारीरिक संबंध बनाते थे और बच्चे पैदा करते थे, जो सिंहासन के लिए जायज़ उत्तराधिकारी तो नहीं होते थे, लेकिन राजपूत या राजाओं के पुत्र कहलाते थे। तो मोहम्मद कासिम ने तो बहुत बड़ी बात कही है राजपूतों की उत्पत्ति के बारे में। उनका कहना है कि राजा जब अपनी पत्नी से बच्चे पैदा नहीं कर पाते थे, संतुष्ट नहीं होते थे, तो वो अपनी दासी स्त्रियों के साथ संबंध बनाते थे और उन बच्चों को राजपुत्र या राजपूत कहा जाता था। ये मेरे शब्द नहीं है, तो कोई भी इसको मेरे शब्द ना माने, ये इतिहासकार ने कहा है। और अगर आपको कोई आपत्ति हो तो जाइए इनके ऊपर केस कीजिए, इनके खिलाफ जो कार्रवाई करनी है वो कीजिए। तो इन सारी बातों से एक बात सिद्ध हो जाती है कि Yadav वैदिक क्षत्रिय हैं, जबकि राजपूतों की उत्पत्ति के बारे में इतिहासकारों का कमोवेश एक ही तर्क है, एक ही बात कह रहे हैं। वो कह रहे हैं या तो ये लोग विदेशी हैं या तो राजाओं की नाजायज़ औलादें हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये इतिहासकारों का कहना है। चलिए अब यादवों और राजपूतों के योगदान के बारे में जान लेते हैं। मुगल काल में इन दोनों का योगदान क्या था एक क्षत्रिय होने के नाते। ये बात मैं आपको नहीं बताऊंगा, ये बात आपको खुद एक IAS के प्रोफेसर हैं वो बताएंगे। चलिए सुनते हैं उनका इस विषय में क्या कहना है।
और भारत में मुगलों को स्थापित करने में अगर किसी का रोल है तो गद्दार राजपूतों के अलावा और किसी का भी रोल नहीं है। अकबर से मैट्रिमोनियल्स करना, अपना जाति बेचना, अपना धर्म बेचना, ये राजपूतों का कर्तव्य रहा है भारत के इतिहास में। और ये क्षत्रिय तो बिल्कुल ही नहीं है। आज तक के आप इंडिया के हिस्ट्री में बताइए कि राजपूतों ने एक भी युद्ध क्यों नहीं जीता। जब ये क्षत्रिय कह रहे हैं, जब ये कह रहे हैं कि वॉरियर हैं, जब ये कह रहे हैं कि इनका दावा है कि ये अग्निकुल हैं, सूर्यवंशी हैं, तमाम वंशी है, तो फिर एक अफगानिस्तान का गड़ेरिया जो होता है, कोई गजनी, कोई गोरी जो होता है, जो कोई सेना लेकर भी नहीं आता है, कोई शस्त्र लेकर भी नहीं आता है, इन्हीं के शस्त्रों को इन्हीं से छीन कर इनको पराजित करता था। ये राजपूतों का हिस्ट्री है, ये वास्तविकता है। भारत के लोगों को इस हिस्ट्री को समझना चाहिए कि भारत में रियल वॉरियर कौन है, रियल फाइटर कौन है, और कौन एक शेर का खाल में एक जो भेड़िया है वो कौन है। अगर राजपूत इतने अच्छे वॉरियर थे तो फिर मुसलमान यहाँ क्या कर रहे थे? या फिर मुसलमानों, अब मुसलमान अगर उनके दुश्मन थे राजपूतों के, तो फिर ये मैट्रिमोनियल कहाँ से हो रहा?
तो इन टीचर महोदय ने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात कही है कि राजपूतों ने मुगलों के साथ शादी का संबंध बनाया। यहाँ पर मैं आपको कुछ लिस्ट बताने वाला हूँ कि कब कब किस राजपूत ने किस मुगलों के साथ शादी की है। लिस्ट बहुत लंबी है, लेकिन मैं 2-3 नाम आप लोगों को पढ़ के सुना देना चाहता हूं। बाकी लिस्ट डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। पहले नंबर पे आते हैं जनवरी 1562 अकबर ने राजा भारमल की बेटी से शादी की। 15 नवंबर 1570 राय कल्याण सिंह ने अपनी भतीजी का विवाह अकबर से किया। 1570 मालदेव ने अपनी पुत्री रुक्मावती का विवाह अकबर से किया। इतना ही नहीं, जब जब इतिहास में गद्दारों का नाम आएगा तो सबसे बड़ा गद्दार जयचंद का नाम सबसे ऊपर आएगा। और मुझे आपको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है कि जयचंद कौन था, सब जानते हैं कि वो राजपूत था जिसने गुज्जर सम्राट पृथ्वीराज चौहान के साथ धोखा किया था, जिसके वजह से गुज्जर सम्राट पृथ्वीराज चौहान को मौत का मुंह देखना पड़ा। चलिए, यह तो राजपूतों का इतिहास था मुगल काल में। अब इन्हीं आईएएस के टीचर से हम जानते हैं कि यादवों का क्या योगदान था, क्या इतिहास था मुगल काल में। देखिए ये वीडियो।
Yadav ने क्या किया है देश की सुरक्षा के लिए? क्योंकि वो क्षत्रिय थे। गुजर के साथ Yadav एक ट्विन कास्ट बनाते हैं।
और गुजर प्रतिहार कहा जाता है। प्रतिहारों ने सबसे जबरदस्त लोहा मुसलमानों से अगर किसी जाति ने लिया है तो गुजरों और Yadav ने ही लिया है। अलाउद्दीन खिलजी आजकल बहुत बड़े एक बने हुए हैं आइकन, उन पे चर्चाएं होती है, पद्मावती की चर्चा होती है। और सच बात तो यह है कि अलाउद्दीन खिलजी से अगर किसी ने संघर्ष किया है तो वो देवगिरी के Yadav शासक रामचंद्र देव ने किया था। रामचंद्र देव कोई राजपूत नहीं थे, वो यदुवंशी क्षत्रिय थे।
तो ये राजपूतों और यादवों का इतिहास था मुगल काल में। अब थोड़ा हम जानने की कोशिश करते हैं कि जब भारत में ब्रिटिश आए तब राजपूतों का और यादवों का क्या योगदान था। ये भी मैं आपको नहीं बताऊंगा, यही टीचर आपको बताएंगे। सबसे पहले जानते हैं राजपूतों का इतिहास क्या था, वीडियो देखिए।
अब जैसे इसके बाद ब्रिटिश आए तो फिर ब्रिटिशों के सबसे प्रबल जो दुश्मन थे पेशवा थे, पेशवा चितपावन थे, वो ब्रह्म क्षत्रिय थे। तो उनके खिलाफ अंग्रेजों ने राजपूतों का प्रयोग किया, राजपूत रेजिमेंट बनाया गया। तो राजस्थान में छोटे छोटे, रेगिस्तान में कुछ छोटे छोटे प्रिंसली स्टेट्स इनके हो गए। गद्दारी का कीमत इनको मिला, अंग्रेजों के वफादारी का कीमत मिला, प्रिंसली स्टेट हो गए।
तो इनके मुताबिक राजपूतों ने ब्रिटिश गवर्नमेंट की चाटुकारिता की, क्योंकि उनको अपनी रियासत से प्रेम था, देश से इनको कोई भी मतलब नहीं था। इनकी वफादारी से खुश होकर अंग्रेजों ने राजपूत रेजिमेंट भी बनाया, जबकि Yadav रेजिमेंट नहीं बनाया। वहीं दूसरी तरफ अंग्रेजों के खिलाफ अगर लोहा लेने का काम किया तो सबसे पहले अलगुमुत्तु कोन Yadav ने किया, 1857 की क्रांति से 100 साल पहले। राव तुलाराम सिंह का नाम आपको याद ही होगा। इन्होंने 1857 की क्रांति में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ने का काम किया था। ऐसे ही एक और Yadav थे जिनका नाम भगवान अहिर था, जिन्होंने चौरी चौरा कांड में अंग्रेजों के पुलिस थाने को फूंकने का काम किया था, जिसमें 22 अंग्रेजी पुलिस वालों की मौत हुई थी। इसके अलावा अनेकों नाम हैं जो मैं आपको बता सकता हूं, जिन्होंने अपनी मातृभूमि के लिए, अपने धर्म की रक्षा के लिए, देश की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। लेकिन एक नाम आपको राजपूतों की तरफ से नहीं मिलेगा जिसने भारत की आज़ादी के आंदोलन में कोई अहम भूमिका निभाई हो। अगर कोई मिले तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। लेकिन दोस्तों, कितनी बड़ी विडंबना है कि यादवों का इतना बड़ा योगदान है, इतना बड़ा गौरवशाली इतिहास है, लेकिन भारत के इतिहास के बुक में यादवों का कहीं भी जिक्र नहीं होता है। और जिन लोगों ने हमेशा से मुगलों के साथ शादी का संबंध बनाया, अंग्रेजों के साथ संबंध बनाए, अंग्रेजों की चाटुकारिता की, उन लोगों के इतिहास को इतना बढ़ा चढ़ाकर दिखाया जाता है हमारी किताबों में। इसका सिर्फ एक कारण है कि हमारे लोग सत्ता तक नहीं पहुंच पाए, इनके लोग सत्ता तक पहुंचे और अपने हिसाब से इतिहास को तोड़ मरोड़ कर पेश करने की कोशिश की। आप सबसे मेरा निवेदन है कि अपने इतिहास को लेकर जागरूक हो जाइए। अगर आज आप जागरूक नहीं हुए तो ये लोग हमसे भगवान कृष्ण को भी छीन लेंगे। मैं किसी भी प्रकार से जातीय विद्वेष नहीं पैदा करना चाहता हूँ, सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि यादवों के इतिहास को भी प्रमुखता से इतिहास की किताबों में लिखना चाहिए और इसके लिए हम पूरा प्रयास करेंगे। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक तो कीजिए और कमेंट करके अपने राय ज़रूर दीजिए और सभी लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाने का काम कीजिए। आपसे मेरी मुलाकात अगले वीडियो में होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।